ज्वेलरी पर्स को इस तरीके से एक बार फ्रिज में रख के देखिए, आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। शायद ही आपने ये वाली टिप्स देखी होगी। आज की टिप्स बहुत ही ज़्यादा यूनिक है और बहुत ज़्यादा काम की है। Hello everyone, welcome back to my channel Pink's innovation. I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, हर बार की तरह आज मैं फिर आपके लिए कुछ यूनिक टिप, tips and tricks लेकर आई हूँ जो आपके रोज़ के काम में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं हम अपने पहले टिप्स की तरफ। तो फ्रेंड्स, पहली टिप्स है, छोटी सी टिप्स है बट बहुत काम की है। मोस्टली सब लोग को पता भी होगी, जिनको नहीं पता है उसके लिए बहुत यूज़फुल है। तो फ्रेंड्स, जब भी हम इडली बनाते हैं, आप देखते होंगे कई लोग की इडली एकदम चिकनी चिकनी नहीं निकलती है, पीछे की तरफ एकदम चिपक जाता है। तो उसके दो रीज़न होते हैं। एक तो फ्रेंड्स, आप ना थोड़ा सा ऑयल ज़रूर इडली के स्टैंड में लगा लीजिए, इससे इडली नहीं चिपकेगी। उसके बाद फ्रेंड्स, कभी-कभी आप देखते होंगे तेल लगने के बाद भी चिपक जाती है। तो इसका रीज़न ये होता है कि जब भी आप इडली को उतारें स्टीमर से, तुरंत ना उसे निकालें, उसे पहले पूरा जो स्टीम है वो निकल जाने दीजिए। उसके बाद आप इस तरीके से, जो जैसे मैं उंगली से हल्का हल्का सा पुश कर रही हूँ ना, इस तरीके से आप निकालिए। ऐसे अगर आप करेंगे ना ठंडा करके, तो आपकी जो इडली है वो बहुत अच्छी निकलेगी। और फ्रेंड्स, ये मैंने बनाई थी सूजी की इडली। आपको देख के लग रहा होगा कि ये ऑथेंटिक वाली इडली है, बट बहुत अच्छी इडली बनती है सूजी की। एकदम आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपने चावल दाल वाली इडली नहीं बनाई है। और जाले आपको देख के लग रहा होगा ना कितने अमेजिंग जाले आए हैं इस इडली के। तो कभी भी आपको इंस्टेंट इडली खाने का मन हो ना, तो ये वाली सूजी की ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपी तो आप सबको पता ही होगी। तो बस आप इन टिप्स को फॉलो करोगे ना, तो आपकी जो इडली है वो इसी तरीके से चिकनी चिकनी साफ़ सुथरी निकलेगी। थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए, थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए, थोड़ा सा पुश करिए, आपका इडली बहुत अच्छे से निकल जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ, जो कि बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके के टूटे कप तो हम सबके घरों में होते हैं, हो, होते हैं, क्योंकि ना कब टूट जाते हैं पता भी नहीं चलता है, कभी क्लीनिंग करते समय या कभी बच्चों के हाथों से। तो इसका बहुत अच्छा यूज़ हम करेंगे। मैं एक कप ना इस तरीके से रख लेती हूँ। इससे क्या होता है ना, जब भी आपका ग्रेटर हो या आपकी नाइफ़ हो, आपका सीज़र हो, जब भी उसकी धार ख़त्म लगे ना आपको कि ठीक से वर्क नहीं कर रहा है, आप इस तरीके से जो कप के पीछे का पोर्शन है यहाँ से आप इसको ग्रेट करिए। इससे क्या होगा, आपकी जो ग्रेटर की धार है ना वो बहुत तेज़ हो जाती है। आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, आपको बाहर पैसे खर्च नहीं करने पड़ेंगे। ये सब काम आपके नाइफ़, सीज़र, ग्रेटर, ये सब घर में ही आपका हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ फ्रेंड्स, जो है बिस्किट्स या नमकीन को लेके। फ्रेंड्स, कभी-कभी क्या होता है, हम बिस्किट्स नमकीन गेस्ट को दे देते हैं या कभी-कभी बच्चे ही खाते हैं तो आधा खा के छोड़ देते हैं। तो क्या होता है, जो इसकी सॉफ्टनेस है, जो इसकी फ्रेशनेस है ना, मतलब इसका जो क्रिस्पीनेस है ना वो चला जाता है या इसकी जो फ्रेशनेस है वो चली जाती है। तो इसके लिए हम लोग को गर्म करना पड़ता है, माइक्रोवेव करना पड़ता है, बट उससे भी फ्रेशनेस नहीं आती है। तो सबसे आसान टिप्स है जिसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको करना क्या है, मिक्सचर हो या बिस्किट हो, आप इसे सीधे डाल दीजिए फ्रिज में। फ्रीजर में नहीं डालना है, फ्रिज में डालना है। और कुछ सेकंड बाद आप खाएंगे, कुछ मतलब पंद्रह बीस मिनट बाद आप जब देखेंगे वो एकदम क्रिस्पी हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आज की सबसे यूज़फुल टिप्स है इस तरीके के ज्वेलरी पर्स को लेके। ये सब हम सबके घरों में होता है फ्रेंड्स, तो आज हम इसका बहुत अच्छा यूज़ करने वाले हैं। आप देख रहे होगे मैंने आइस लिया है और आइस को इस बैग में भर दिया है। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, आइस इधर उधर गिरेगा नहीं और एक बैग में इकट्ठा रहेगा। कभी कभी क्या होता है, हम लेडीज़ काम करते करते हमारे हाथों में दर्द हो जाता है या स्वेलिंग हो जाती है या कभी किसी पोर्शन में हमको जलन देने लगता है आँख में या कहीं कहीं हाथों में, तो आप इस तरीके से ज्वेलरी पर्स का इस्तेमाल कर सकते हो। आइस इसमें डाल के ना आप इसको जब सेकोगे ना आपको बहुत मज़ा आएगा, ट्रस्ट में आप करके ज़रूर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। उसके लिए आप ये ज़रूर ध्यान दीजिएगा ज्वेलरी पर्स ना थोड़ा इस तरीके का वेलवेट का या कपड़े वाला हो ना, तभी अच्छे से ये वर्क होगा। तो इस तरीके से मैं इसमें डाल लेती हूँ और जब भी मुझे सेकना रहता है ना मैं सेक लेती हूँ। इससे बर्फ़ हाथों से फिसलता भी नहीं है और डायरेक्टली अगर हम बर्फ़ लगाते हैं तो बहुत ज़्यादा लगता भी है। उसके बाद जो फ्रेंड्स बच्चे हैं, कभी बच्चे खेल के आते हैं, बच्चों के पैरों में कभी चोट वगैरह लग जाती है, तो उन्हें भी आप इस तरीके से करोगे ना तो उन्हें बहुत मज़ा आएगा, उन्हें बहुत ज़्यादा ठंडक भी नहीं लगेगी। तो इस तरीके से इस पर्स का आप यूज़ कर सकते हो। बहुत ही काम की टिप्स है, बहुत ही यूज़फुल है, इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा। I hope आपको ये वाली टिप्स भी बहुत अच्छी लगी होगी। चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप्स की तरफ। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट टिप्स की है प्याज को लेकर। फ्रेंड्स जब भी आप प्याज को कट करो ना तो एक नींबू का जो छिलका होता है उससे आप इसको ना थोड़ा सा घिस लिया करो नाइफ़ को, और जिस बर्तन में आपको प्याज रखने हैं ना उस बर्तन को भी आप इस तरीके से नाइफ मतलब नींबू से घिस लिया करें। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, नाइफ़ से घिसने से क्या होगा, नाइफ़ को और दोनों बर्तन को घिसने से क्या होगा ना, जो प्याज हमें बहुत तेज़ लगता है ना वो नहीं लगेगा। नाइफ़ से जब आप प्याज को कटोगे नींबू को घिस करना तो आप देखोगे प्याज आंखों में नहीं लगेगा, और प्लेट में जब घिसोगे ना तो उसमें रखते जाओगे तो उससे आपकी आंखों में भी प्याज नहीं लगेगा। तो ये मैं टिप्स आपके साथ प्याज का शेयर इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मुझे ना इस प्याज को स्टोर करके रखना है। जिस टिफ़िन में मैंने नींबू को ग्रे मतलब घिसा है ना, उसी टिफ़िन में मैं इसे प्याज को छील के रखूँगी। अब आप सोचते होंगे प्याज छील के रखने से फ्रिज में बदबू आएगा, बिल्कुल नहीं आता है फ्रेंड्स। आप प्याज को इस तरीके से छील के आठ दस दिन के लिए आराम से रख सकते हो। मॉर्निंग में या कभी भी आपको बहुत अर्जेंट यूज़ करना हो तो फटाफट से आप इन छिले हुए प्याज को निकालो और यूज़ करो, और बिल्कुल भी आंखों में नहीं लगता है। कोई भी इसे कट करे किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। तो अगर आपको अपना काम में थोड़ा सा फास्ट करना हो, आपको सुबह अर्जेंट हो, आप सुबह बहुत भाग दौड़ रहती है तो आप इस तरीके से प्याज को छीलकर वन वीक के लिए रख सकते हो। इस टिफ़िन में उसमें नींबू थोड़ा सा घिस दो और जब आपको मन करे आप इस प्याज को घिसो। आपको टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं आएगा और आपको आँखों में बिल्कुल भी नहीं लगेगा। तो ये बहुत ही अच्छे टिप्स हैं। मैं इसी तरीके से प्याज को ना चार पाँच दिन के लिए तो छिलके रख ही लेती हूँ कि अभी तो स्कूल बंद है ना, जब स्कूल खुलते हैं तो उसमें हमको प्याज वगैरह की ज़रूरत पड़ती है। सुबह सुबह छिलने में बहुत गुस्सा आती है क्योंकि आँखों में आँसू आते हैं। तो मैं ज़रूर इस तरीके से छिल के रख लेती हूँ जिससे मेरा सुबह का काम भी फटाफट हो जाए और आँखों में भी ना लगे, क्योंकि सुबह सुबह ये सब चीज़ें करना बहुत ज़्यादा बेकार लगता है। तो ये टिप्स बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है हम हाउस वाइफ के लिए, हम मम्मीज़ के लिए जो सुबह सुबह अपने बच्चों के लिए टिफ़िन बनाते हैं। तो I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा ताकि उनके लिए भी यूज़फुल हो जाए। इन छिलकों को मैं फेंकूंगी नहीं, इन छिलकों को भी मैं रख लूँगी और इनकी मैं डी I wise करती हूँ, इनका भी मैं यूज़ करती हूँ प्लांट्स वगैरह में। और I hope आज की वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। तो देखिए मैंने इस टिफ़िन में, आप कोई भी टिफ़िन ले सकते हो, किसी में भी आप स्टोर करके रख सकते हो। इस तरीके से रख लूँगी और मेरा चार पाँच दिन तो चल ही जाएगा। जितना भी दिन चलेगा वो तो आपके यूज़ के ऊपर है कि आप कितना प्याज कब यूज़ करते हो, कितनी क्वांटिटी में करते हो। तो फ़िलहाल तो एक दो दिन का तो हो जाएगा मेरा। तो इस तरीके से आप भी टिफ़िन में और या किसी भी कंटेनर में प्याज को छील के रख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, कोई स्मेल नहीं है, कोई नुकसान नहीं है। हाँ, अगर आप कटा हुआ प्याज रखते हो बारीक कट करके तो वो आप सुबह और शाम ही यूज़ कर सकते हो, उसे आप दो दिन के लिए नहीं रख सकते हो। कटे हुए प्याज को बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए, उसे आपको तुरंत यूज़ करना है। चलिए फ्रेंड्स, आज की टिप्स यहीं तक थी। मिलेंगे कल फिर न्यू वीडियो में, तब तक अपना अपनों का ध्यान रखें and thank you so much मेरी वीडियो देखने के लिए। Bye bye.